Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 4.3 से क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशंस. इन इक्वेशंस को सॉल्व करना है, यानी इनमें जो वेरिएबल्स हैं जैसे x है, n है, इनकी वैल्यू फाइंड करनी है। चलिए फर्स्ट पार्ट देखिए, two in bracket x plus four is equal to twelve. अब ये क्वेश्चन आपको ब्रैकेट में दिखाई दे रहा होगा, लेकिन अब से पहले जो आपने क्वेश्चंस किए हैं उनमें ब्रैकेट नहीं था। तो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, मैं दोनों तरीके आपको बताऊंगा। पहले मैं वो तरीका बताऊंगा जो आप पीछे कर चुके हैं, यानी इस क्वेश्चन को अपनी प्रॉपर फॉर्म में कैसे करेंगे। देखिए ये जो टू है ये मल्टीप्लाई बारी बारी से होगा इन दो से, ये बाइनोमियल है ना, तो ये टू इन दोनों के लिए, तो यानी टू को हम पहले एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया है टू एक्स। अब इसी टू को हम प्लस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फोर जार एट, यानी प्लस का एट हो गया और इज इक्वल टू हो गया यहाँ पे ट्वेल्व। अब आपको दिख रहा होगा कि ये जो फॉर्म है क्वेश्चन की ये एग्जैक्टली उसी तरह की हो गई है जैसे आप पीछे क्वेश्चंस करते आ रहे हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करना बड़ा आसान है कि हम जानते हैं कि पहले प्लस और माइनस वाली चीज को ट्रांसपोज कर देते हैं, उसके बाद मल्टीप्लाई वाली और डिवाइड वाली को कर देते हैं। यही यहाँ पे करना है। तो two x as it is रहेगा, ट्वेल्व अपनी जगह पे रहेगा, यहाँ प्लस का एट है, इधर जाके माइनस एट हो जाएगा और नेक्स्ट स्टेप में two x is equal to इसकी वैल्यू आ जाएगी twelve minus eight is equal to four. अब प्लस वाली चीज को तो मैंने कर दिया सॉल्व, x के पास ये जो टू है ये मल्टीप्लाई में है, इसे भी मुझे हटाना है, तो x को मैं अकेला छोड़ दूंगा, फोर अपनी जगह पे रहेगा और ये जो टू है क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो दूसरी तरफ जाके ये डिवाइड में चला जाएगा, यानी कि नीचे चला जाएगा। अब x की वैल्यू आ गई है फोर डिवाइडेड बाय टू यानी कि टू। तो ये तो वो पहला तरीका है जो बिल्कुल सिंपल है, आपको समझ में भी आ रहा है कि हमें टू की जो है ना अंदर दोनों से मल्टीप्लाई करनी है तो ये टर्म्स बन जाएंगी। लेकिन इसका एक दूसरा तरीका भी है और वो जो दूसरा तरीका है उसे सिखाने के लिए ही पर्टिकुलरली ये सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो उसे आप ध्यान से देखना। देखिए ये टू है, ये x प्लस फोर है इज इक्वल टू ट्वेल्व, ये आपका क्वेश्चन है। अब यहां पे ये जो टू है ये मल्टीप्लाई में है क्योंकि ये ब्रैकेट, ब्रैकेट का मतलब है यहां पे कोई नंबर है, x प्लस फोर कोई नंबर है और वो जो नंबर है वो टू से मल्टीप्लाई हो रहा है और ये जो ब्रैकेट है, ब्रैकेट के अंदर हमारा वेरिएबल है। तो हमने सीखा है कि वेरिएबल वाली चीज को हम अकेला छोड़ देते हैं और वेरिएबल के पास अगर कोई चीज मल्टीप्लाई में होती है तो वो दूसरी तरफ जाके डिवाइड में चली जाती है। ये तो सीखा है अभी तक। तो सीधा क्या करेंगे, ये जो ब्रैकेट वाला पार्ट है ना इसे हम अकेला लिख लेंगे और ये जो टू यहां मल्टीप्लाई में है ये दूसरी तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा। अब x plus four is equal to ये सॉल्व होके सिक्स हो गया। कितनी सिंपल सी इक्वेशन बन गई है। अब यहां से x की वैल्यू निकालने के लिए ये जो प्लस फोर है ये ट्रांसपोज होके दूसरी तरफ चला जाएगा, सिक्स माइनस फोर हो गया, तो x की वैल्यू आ गई है टू।
तो ये जो तरीका है ना, ये पर्टिकुलरली क्वेश्चन आप ध्यान से देखेंगे कि इसके अंदर जो सारे पार्ट्स हैं ना वो ब्रैकेट के ही हैं, और ये ब्रैकेट वाले क्वेश्चन स्पेशली इसीलिए दिए हैं बुक वाले ने ताकि आप ये वाला मेथड सीख सकें, और इसी मेथड से मैं आपको बाकी के सारे पार्ट्स भी करवाऊंगा। चलिए बी पार्ट देखिए, बी के अंदर है थ्री, ब्रैकेट के अंदर n minus five is equal to twenty one. अब यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई में है और ये वेरिएबल वाली चीज है, तो वेरिएबल, वेरिएबल वाले पार्ट को मैं अकेला छोड़ दूंगा और ये जो थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है ये मैं यहाँ पे दूसरी तरफ ले जाऊंगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा। अब n minus five is equal to, इसे सॉल्व कर लेते हैं, ट्वेंटी वन में से थ्री, अ, ट्वेंटी वन को थ्री से डिवाइड किया तो सेवन आ गया। बस अब सिंपल सी इक्वेशन बन रही है। यहाँ पे n की वैल्यू निकालनी है मेरे को, तो ये जो माइनस फाइव है ये ट्रांसपोज होके दूसरी तरफ चला जाएगा, तो ये हो गया है प्लस का फाइव, तो n की वैल्यू हो गई है ट्वेल्व। अभी यहाँ मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि जैसे मैं पीछे बताता आ रहा हूँ कि प्लस और माइनस वाली चीज़ को पहले मूव करते हैं और मल्टीप्लाई और डिवाइड वाली को हम बाद में मूव करते हैं, लेकिन यहाँ मैं क्या कर रहा हूँ कि मल्टीप्लाई वाली चीज़ को पहले मूव कर रहा हूँ और माइनस वाली और प्लस वाली चीज़ का नंबर बाद में आ रहा है। तो ये चीज़ तभी अप्लाई होती है आपकी, ये जो मैंने पहले बताया ना ये वाली चीज़, ये आपकी तब अप्लाई होती है जब वेरिएबल के पास आपका जो नंबर है वो बिल्कुल चिपका हो। लेकिन यहाँ जो है वेरिएबल के पास पहले ये माइनस फाइव है और ये ब्रैकेट के अंदर है, तो जब इस तरह का नंबर हो ना तो आप मल्टीप्लाई या डिवाइड वाली चीज़ को पहले मूव कर सकते हैं। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट बात ये भी ध्यान रहे कि जिससे आप डिवाइड करेंगे, जैसे ये ट्वेंटी वन है और मैं देख रहा हूं कि यहाँ थ्री से डिवाइड होगा, तो ट्वेंटी वन से थ्री पूरा डिवाइड हो जाता है, तो मुझे इसे यहाँ ले जाने में फायदा है। लेकिन अगर ऐसा ना हो, यहाँ पे लेट सपोज फोर होता तो ट्वेंटी वन फोर से तो पूरा डिवाइड नहीं होता, फिर तो सवाल में और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो जाती। फिर ये वाला तरीका बेस्ट है, ये वाला अलग-अलग करने का। लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ ऑलरेडी ऐसा ही नंबर होगा जो इससे पूरा डिवाइड हो रहा होगा। चलिए बी पार्ट के बाद सी पार्ट देखते हैं। मर्जी आपकी है, आप दोनों तरह से कैसे भी कर सकते हैं, आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे। Three in bracket n minus five is equal to minus twenty one. अब ये जो थ्री है ना, ये ट्वेंटी वन को पूरा डिवाइड कर देता है, तो इसे मूव करने में मुझे फायदा है। तो n minus five ये मेरा वेरिएबल वाला पार्ट है, ये मैंने यहाँ अकेला छोड़ दिया, ये माइनस ट्वेंटी वन अपनी जगह पे है, ये थ्री यहाँ जाके डिवाइड में हो जाएगा।
अब n minus five is equal to twenty one को थ्री से डिवाइड करेंगे सेवन आएगा, और क्योंकि माइनस है तो माइनस सेवन आएगा। अब n की वैल्यू निकालनी है, यहाँ माइनस सेवन अपनी जगह पे है, n के पास से माइनस फाइव को हटाना है, तो ये यहाँ से जब ट्रांसपोज होगा तो दूसरी तरफ जाके साइन चेंज हो जाएगा, प्लस का फाइव हो जाएगा। अब n की वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवन और प्लस फाइव, प्लस और माइनस के नंबर सब्ट्रैक्ट हो जाते हैं, तो ये सेवन में से फाइव गया तो टू आया और बड़े का साइन लग जाता है माइनस टू। डी पार्ट देखिए, डी में भी आप देख रहे होंगे कि बुक वाले ने जान पूछ के ऐसे नंबर लिखे हैं यहाँ ब्रैकेट के बाहर कि जो इधर वाले से पूरा डिवाइड हो जाए। वो चाहता है कि आपको ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो। तो यहाँ भी ये minus four bracket two plus x is equal to eight लिखा हुआ है। तो ये जो वेरिएबल वाला पार्ट है, ये जो ब्रैकेट है पूरा जिसके अंदर वेरिएबल इंक्लूड है, ये मैं अकेला छोड़ दूंगा, is equal to यहाँ एट हो गया। और ये जो माइनस फोर यहाँ मल्टीप्लाई में है, ये इधर जाके डिवाइड में हो जाएगा। अब two plus x is equal to eight को फोर से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, और क्योंकि यहाँ एक नंबर में माइनस है तो माइनस बरकरार रहेगा, आंसर माइनस ही आएगा। अब x की वैल्यू मुझे निकालनी है, तो x को मैं अकेला छोड़ूंगा, माइनस टू अपनी जगह पे है, x के पास ये जो टू है ये प्लस में है, तो इधर जाके ये माइनस का हो जाएगा। बस x is equal to minus two और माइनस टू दोनों ऐड हो जाएंगे, तो ये माइनस के फोर हो जाएंगे। ई पार्ट देखिए, ई पार्ट के अंदर भी बिल्कुल सेम इसी तरह का क्वेश्चन है। Four in bracket two minus x is equal to eight. यहां भी आप देख रहे होंगे कि यहां ऐसा नंबर लिखा हुआ है जान पूछ के जो इस एट से पूरा डिवाइड हो जाएगा, यानी ये नंबर एट को पूरा डिवाइड कर देगा। तो two minus x is equal to ये एट हुआ, और ये जो बाहर है ये, ये नीचे जाके डिवाइड हो जाएगा। अब two minus x is equal to eight को फोर से डिवाइड करेंगे तो ये टू आएगा। अब यहाँ पे टू माइनस एक्स लिखा हुआ है, तो मुझे तो x को अकेला छोड़ना है, तो ये माइनस एक्स छोड़ दिया मैंने अकेला, is equal to ये टू है यहाँ पे, और ये जो टू है ये प्लस में है, इसके आगे कुछ नहीं है ना, यानी कि ये प्लस में है, तो दूसरी तरफ जब जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा। तो minus x is equal to two minus two is equal to zero. ये माइनस एक्स की वैल्यू है जीरो, तो x क्या होगा, x भी जीरो ही होगा। ये माइनस इधर चला जाएगा, अब जीरो में तो माइनस प्लस कुछ होता नहीं है, जीरो जीरो ही होता है। तो मैं स्पेशल आपको ये बताना चाहता हूं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर बुक वाला आपको ये चीज सिखाना चाहता है कि जब कोई ब्रैकेट हो और ब्रैकेट के अंदर कोई वेरिएबल हो और वेरिएबल के पास कुछ भी प्लस माइनस हो तो वो एक चीज़ मानी जाती है। उसके बाहर अगर कोई चीज़ मल्टीप्लाई में है ना तो आप उसे पहले मूव कर सकते हैं, उससे आपके स्टेप्स बच जाते हैं। क्वेश्चन खत्म हुआ तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।